जड़ी बूटी की आपूर्ति के नाम पर सौ लोगों से पांच करोड़ की ठगी, तीन गिरफ्तार। गोरखपुर और अयोध्या में खुलवाए गए बत्तीस खाते पुलिस ने कराए फ्रीज। संवाद न्यूज एजेंसी गाजियाबाद। सौ लोगों से पांच करोड़ रुपये ठगने वाले तीन शातिरों को साइबर सेल और इंदिरापुरम पुलिस ने गिरफ्तार किया है। इनकी पहचान आशीष जायसवाल निवासी सूरजकुंड, गोरखपुर और उमेश शुक्ला व सत्यम निवासी गोरखपुर के रूप में हुई है। शातिरों ने इंदिरापुरम के नीतिखंड निवासी राजेंद्र यादव से जड़ी बूटियों की सप्लाई करने के नाम पर 20 लाख रुपए ठगे थे। मामले की जांच के दौरान पुलिस इन शातिरों तक पहुंची है। शातिरों ने गोरखपुर व अयोध्या में बत्तीस खाते खुलवाए थे, जिन्हें पुलिस ने फ्रीज करा दिया है। अपर पुलिस उपायुक्त अपराध सचिदानंद यादव को जड़ी बूटियों की आपूर्ति और थी। 16 सितंबर को मामले में पुलिस को ने बताया कि इंदिरापुरम के नीतिखंड में राजेंद्र निर्यांत कर अच्छी कमाई का झांसा देकर शातिरों ने उनसे 20 लाख रुपये की ठगी की शिकायत मिली थी। पुलिस तभी से बैंक अकाउंट, सर्विलांस व मुखबिर की सूचना के आधार पर मामले की छानबीन में जुटी थी। छानबीन में आशीष जायसवाल की भूमिका सामने आई। उससे पूछताछ में पता चला कि उसने गोरखपुर के ही गांव रसई थाना खजनी निवासी अयोध्या के नाम से फर्जी फर्म खोली, आठवीं पास है। मुख्य आरोपी अपर पुलिस उपायुक्त अपराध सचिदानंद ने बताया कि मुख्य आरोपी आशीष जायसवाल आठवीं पास है। वह पूरे गिरोह को संचालित कर रहा था। शातिरों ने उत्तर प्रदेश निर्माण विभाग के नाम से भी मेल और इंस्टाग्राम पर आईडी बनाई थी। लोगों के ठगने के लिए वो अलग अलग तरीका अपनाते थे। लखनऊ और जयपुर में भी उनके खिलाफ रिपोर्ट दर्ज है। इस मामले में फरार अन्य आरोपियों की भूमिका की जांच की जा रही है। पुलिस का दावा है कि जल्द ही उनको भी गिरफ्तार किया जाएगा। इस मामले में और भी लोग शामिल हो सकते हैं। बाद सामने आएगा कि अब तक वह कुल कितने लोगों से ठगी कर चुके हैं। खाते पर पंद्रह फीसदी मिलता था हिस्सा। सचिदानंद ने बताया कि अयोध्या के नाम खोले गए खाते के अलावा अन्य कई लोगों के खाते में भी ठगी से प्राप्त हुई रकम ट्रांसफर कराई गई थी। इसमें जिस व्यक्ति के खाते में रकम ट्रांसफर कराई जाती थी, उसको पंद्रह फीसदी हिस्सा मिलता था। उमेश व सत्यम को कुल रकम का पाँच फीसद इस वजह से दिया जाता था कि वह लोगों को अपने खाते में रकम ट्रांसफर कराने के लिए तैयार करते थे। पुलिस की गिरफ्त में आरोपी संवाद थी। आशीष ने उसको खाते में आई ठगी की रकम का पंद्रह फीसदी हिस्सा देने का लालच देकर खाता खोलने के लिए तैयार किया था। गाजियाबाद में वह दो लोगों से कुल उनतीस लाख रुपए की ठगी कर चुके हैं। उमेश व सत्यम दूसरे के खाते में भेजते थे रकम। उमेश व सत्यम गौड़ निवासी पिराडी थाना खजनी, गोरखपुर अपने परिचितों के खाते में धनराशि पहुंचाने में आशीष का सहयोग करते थे। आरोपियों की निशानदेही पर सात मोबाइल, दो पासबुक, दो चेकबुक, पांच आधार कार्ड, दो ड्राइविंग लाइसेंस, सैंतालीस डेबिट व क्रेडिट कार्ड, एक मोहर, एक लाख नकद, एक होंडा सिविक कार बरामद हुई है। आशीष ने पुलिस को बताया कि शुभम और मुल्ला अकरम जो दिल्ली में रहते हैं, वह भी ठगी की वारदात में उसका सहयोग करते थे। उनकी तलाश में पुलिस दबिश दे रही है व्यापक स्तर पर छानबीन करने के।